तो नमस्कार, आदाब, सत् श्री अकाल, राम राम, खम्मा घणी दोस्तों, मैं रजनी स्वागत करती हूँ आपका हमारे चैनल Thesuccess में। तो दोस्तों हमने 10th class के NCERT शुरू कर दी है और हम पाठ का नाम है नाम है sansadhen or vikas, ये वाला पढ़ रहे थे और इसमें हमने पढ़ लिया था संसाधन आखिर होते क्या हैं, फिर संसाधनों का हमने विभाजन किया, फिर वो जो विभाजन है उसको हमने डिटेल से पढ़ लिया। अब हम कुछ विशेष संसाधनों के बारे में, फिर हमने संसाधन नियोजन भी पढ़ा, रियो डी जेनेरो सम्मेलन भी पढ़ा, एजेंडा 21 भी पढ़ा है ना, और आज हम पढ़ेंगे संस-, भू संसाधन पढ़ेंगे, ठीक है। पार्ट घना लंबा है तो थोड़ा आराम आराम से चलेंगे, ऐसे नहीं कि मैडम जल्दी जल्दी करवा दो, ठीक है, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें इनमें से ऐसे आती हैं जो पूछ ली जाती हैं, ठीक है। तो कितना ठीक है ठीक है बोलती हूँ मैं <laughs> कुछ नहीं यार, हंसते रहा करो, ठीक है। जिसकी भी एग्ज़ाम है, मतलब ऐसे बर्डन सर पे नहीं लेना है। सेकंड ग्रेड के एग्ज़ाम की डेट आ गई है तो ऐसे सर पे बोझ लेके नहीं चलना कि अरे यार पढ़ाई पढ़ाई पढ़ाई, थोड़ा लाइट रहा करो तो सब मन भी लगेगा पढ़ाई में, ठीक है। <laughs> फिर से ठीक है। आज हम पढ़ते हैं भू संसाधन। हम भूमि पर रहते हैं और इसी पर अनेकों आर्थिक क्रियाकलाप करते हैं और विभिन्न रूपों में इसका उपयोग भी करते हैं। अतः भूमि एक महत्वपूर्ण प्राकृतिक संसाधन है, क्योंकि यूज़ लैंड हमें बहुत सारी चीज़ों में यूज़ आती है और हमें किसने दी है लैंड? प्रकृति ने दी है, ठीक है। तो यह हमारा प्राकृतिक संसाधन है। प्राकृतिक वनस्पति, वन्य जीव, मानव जीव, आर्थिक क्रियाएं, परिवहन, संचार व्यवस्थाएं भूमि पर ही आधारित होती हैं। तो पेड़ पौधे, हम, पशु, जानवर, है ना, हमारे घर, हमारी फैक्ट्रियां, हमारा परिवहन, सब कुछ किस पे डिपेंड है? भूमि पर ही डिपेंड है। परंतु भूमि एक सीमित संसाधन है, ऐसा नहीं है कि हमारे पास में अनाप शनाप भूमि है, एक लिमिटेड है हमारे पास में भूमि। इसलिए उपलब्ध भूमि का विभिन्न उद्देश्यों के लिए उपयोग सावधानीपूर्वक और योजनाबद्ध तरीके से ही होना चाहिए। भारत में भूमि पर विभिन्न प्रकार की भू आकृतियां पाई जाती हैं, जैसे कि पर्वत, पठार, मैदान और द्वीप, ठीक है। लगभग 43% भू क्षेत्र है जो कृषि और उद्योग के विकास के लिए सुविधाजनक है। 43% एरिया, अगर हम भूमि को टोटल 100% मानते हैं तो 43% एरिया ऐसा है जो कृषि और उद्योगों में हमारे लिए काम आ रहा है या फिर काम ले सकते हैं। पर्वत पूरे भू क्षेत्र के 30% पे हैं, तो 30% पे तो हमारे पर्वत ही हैं, जो तो जहाँ पे पर्वत हैं इनको उद्योग मतलब भवन निर्माण इनके लिए यूज़ में लेना वहाँ पे मुश्किल हो जाता है। वे कुछ बारहमासी नदियों के प्रवाह को सुनिश्चित करते हैं। पर्वतों का अलग एक योगदान होता है, वहाँ से बहुत सारी नदियाँ निकल के आती हैं। पर्यटन विकास के लिए अनुकूल परिस्थितियाँ प्रदान करता है और पारिस्थितिकी के लिए महत्वपूर्ण है। देश के क्षेत्रफल के लगभग 27% हिस्सा पठारी क्षेत्र है। हमारे देश की बात करें तो 27% हिस्से पे हमारे क्या है, पठार है। अच्छा, पर्वत और पठार में अंतर पता है? पर्वत होता है जो भूमि से जैसे कि कुछ ऊंचाई पर हो और जो ऊपर से नुकीलाकार हो। अब ऊंचाई तो मैं भूल गई, वो 300 मीटर था या 500 मीटर था, वो हम भौतिक भूगोल पढ़ेंगे तो और डिटेल में पढ़ लेंगे। लेकिन ऊपर से जो थोड़ा कीपाकार होता है, ठीक है। और पठार भी मतलब जो पर्वत मान लो 800 मीटर की ऊंचाई होती है पर्वत की नॉर्मल, तो पठार उससे आधा लगभग 400 मीटर की ऊंचाई पर हो, साथ ही आ, साथ ही क्या हो, ऊपर से समतल हो, मेज आकार का हो, उसे क्या कहते हैं हम, पठार। भूमि से ऊंचा हो, पहाड़ से नीचा हो, लेकिन ऊपर से कीपाकार ना होकर क्या हो, समतल आकृति में हो, तो उसे क्या कहते हैं, पठार कहते हैं। तो जो पठार हमारा है 27% एरिया पर, उसमें हमें बहुत सारे खनिजों का धनी है, जीवाश्म ईंधन और वनों की अपार संपदा पाई जाती है। तो ये हम कुछ भू आकृति देख सकते हैं। 43% पे मैदान है हमारे और 27% पे पर्वत है और 30% पे क्या है, पठार है। तो सबसे ज़्यादा मैदान और फिर गलत बता दिया ना मैंने, सबसे ज़्यादा मैदान है पहले नंबर पे, दूसरे नंबर पे पर्वत है 30% पे और तीसरे नंबर पे पठार है 27% पे, है ना। तो मैदान, पर्वत और पठार, ठीक है, इस तरह से हमारे क्षेत्र है। सामान्य भू उपयोग के संवर्ग इसमें दे रखे हैं कि भाई पृथ्वी जो लैंड है हम कैसे कैसे यूज़ कर रहे हैं ना लैंड को। तो हम कर रहे हैं दोस्तों आ, गैर कृषि प्रयोजनों के अंतर्गत ये जो ग्रीन वाला एरिया है ये मोस्टली किसमें यूज आ रहा है, गैर कृषि प्रयोजनों में यूज आ रहा है, है ना। 42% जो क्षेत्र है वो हम गैर कृषि प्रयोजन का मतलब है जिस पे हम कृषि नहीं कर रहे हैं, रह रहे हैं, या उद्योग है या परिवहन है या इंडस्ट्रीज है, इस पे। 18% जो हमारा क्षेत्र है वो वन में यूज़ आ रहा है, ठीक है। और 12% जो हमारा क्षेत्र है वो क्या है, वो बंजर और कृषि के अयोग्य भूमि है। बाकी छोटा मोटा अपन स्थायी चारागाह हो गया, वनों का क्षेत्र हो गया, मतलब वृक्ष बगवा बाग वगैरह, उपवन वगैरह ये हो गए, ये सारे क्षेत्र हैं, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा लैंड किस में यूज़ आ रही है, गैर कृषि योग्य क्षेत्र के अंतर्गत जो चीज़ें यूज़ कर रहे हैं अपन, जैसे कि घर वगैरह बनाना, और फिर 18% वनों में और 12% हमारी बंजर भूमि है, ठीक है। और अगर इधर बात करें तो इधर ये दे रखा है कि जो हम कृषि करते हैं उस भूमि का एरिया दे रखा है कि 45% भूमि पर हम बोया गया क्षेत्र है अपना, कि 45% भूमि हमने बोई है और 23% भूमि हमारी परती भूमि या अन्य पुरातन भूमि है, 23% भूमि को हमने परती छोड़ रखा है, ठीक है। और इसके बाद में कृषि योग्य बंजर भूमि 5.5 है। तो इतने डेटा अपने को याद नहीं होंगे, एक छोटा मोटा सा ड्राफ्ट थोड़ा मोटा मोटा सा होना चाहिए दिमाग में कि हाँ ऐसे ऐसे उपयोग कर रहे हैं, जो अभी यहाँ पे बताएगा भी। भू संसाधनों का निम्न उद्देश्यों से उपयोग किया जाता है। तो किस किस में हम लैंड का यूज़ करते हैं, एक तो वन वन के लिए, कृषि के लिए अनुपलब्ध भूमि जो कृषि के लिए उपलब्ध नहीं है वो कितने प्रकार के हो सकते हैं। पहले तो अगर बंजर और अयोग्य हो, मतलब जिसमें कृषि की नहीं जा सकती वो, और दूसरी गैर कृषि प्रयोजन में लगाई गई भूमि जिसे हमने कृषि के अलावा अन्य चीज़ों में यूज़ कर रखा है, जैसे कि इमारतें, सड़कें, उद्योग इत्यादि में, ठीक है। तीसरी प्रकार की भूमि होती है परती भूमि के अतिरिक्त अन्य कृषि योग्य भूमि।
जैसे कि प्रतिभूमि हम छोड़ते हैं ना, जैसे कि दो साल खेती कर ली, एक साल खाली छोड़ दी है ना, उसके अलावा जो अन्य कृषि भूमि है वह किस प्रकार की होती है? स्थायी चारागाह हो गया या गोचर भूमि हो गई, विविध वृक्षों, फलों, फसलों और उपवनों के अधीन भूमि जो शुद्ध बोए गए क्षेत्र में शामिल नहीं है। कोई अलग प्रकार के, जैसे हमने आम के बागान लगा रखे हैं, इस प्रकार की भूमि। कृषि योग्य बंजर भूमि भी है जहाँ पाँच वर्ष से ज़्यादा खेती नहीं की गई हो, तो यह है वह भूमि है जो कृषि के अयोग्य है और हमने प्रति छोड़ परती छोड़ रखी है, ठीक है। तो परती भूमि, सॉरी, परती भूमि के अलावा कुछ तो हम परती छोड़ते हैं, परती भूमि के अलावा जो कृषि के काम नहीं आ रही वो किस किस चीज़ में उपयोग हो रही है वो। अब परती भूमि क्या होती है? परती भूमि एक तो वो होती है वर्तमान परती। वर्तमान परती का मतलब क्या होता है? जहाँ एक वर्ष, जहाँ एक कृषि वर्ष या उससे कम समय में खेती नहीं की गई हो। हम कई बार क्या करते हैं कि जैसे बाजरा उगा दिया, फिर गेहूं के सीजन में हमने खेती खाली छोड़ दी। खाली छोड़ने से भूमि में क्या हो जाता है, ऑटोमेटिक उपजाऊपना हो जाता है। अगर हम लगातार कृषि करते रहेंगे तो भूमि बंजर हो जाएगी। आप जो सब मतलब हम लोग भी किसान के बच्चे हैं और जिन लोगों के भी खेत वगैरह हैं, गाँव में रहते हैं, उनको इन सब बातों का पता भी होगा। तो वर्तमान परती तो उसे कहते हैं, है ना। दूसरा, वर्तमान प्रतिभूमि के अतिरिक्त अन्य प्रतिभूमि या पुरातन परती जहां एक से पाँच वर्ष तक खेती नहीं की गई हो, मतलब जहां खेती कर सकते हैं लेकिन पाँच साल हो गए वहां पे हमने खेती करी नहीं, उसे क्या कहेंगे हम? पुरातन प्रतिभूमि, ठीक है। दूसरा, शुद्ध निवल बोया गया क्षेत्र वह भूमि जिस पर फसलें उगाई व काटी जाती हैं वह शुद्ध निवल बोया गया क्षेत्र कहलाता है। एक कृषि वर्ष में एक बार से अधिक बोए गए क्षेत्र को शुद्ध निवल बोए गए क्षेत्र में जोड़ दिया जाता है, वह सकल कृषि क्षेत्र कहलाता है। तो दोस्तों शुद्ध निवल बोया गया क्षेत्रफल क्षेत्र कौन सा होता है? जिस पे हम वर्तमान में कृषि कर रहे हैं और वर्तमान में हम एक साल में दो दो उपज या एक उपज ले रहे हैं जिस भूमि से, वह क्या कहलाएगा? शुद्ध निवल बोया गया क्षेत्र, ठीक है। अब है भारत में भू प्रारूप, भू उपयोग प्रारूप। भू उपयोग, मुझे पता है थोड़ा सा बोरिंग लग रहा होगा क्योंकि मतलब अब ये याद करने की चीज़ें, मतलब ऐसे पढ़ने की चीज़ें, ऐसे कोई समझाने की बहुत सारी चीज़ें नहीं है, लेकिन अरे यार मतलब हर चीज़ में से क्वेश्चन आता है, इनमें से भी क्वेश्चन आता है तो पढ़ना तो पड़ेगा ना अपन को। भारत में भू उपयोग प्रारूप। भू उपयोग को निर्धारित करने वाले तत्वों में भौतिक कारक जैसे भू आकृति, जलवायु और मृदा के प्रकार और मानवीय कारक जैसे जनसंख्या, घनत्व, प्रौद्योगिकी क्षमता, संस्कृति और परंपराएं इत्यादि शामिल हैं। भारत का कुल भौगोलिक क्षेत्रफल बत्तीस पॉइंट आठ लाख वर्ग किलोमीटर है, परंतु इसके तिरानवे परसेंट भाग के ही भू उपयोग के आंकड़े उपलब्ध हैं, क्योंकि पूर्वोत्तर क्षेत्र प्रांतों में असम को छोड़कर अन्य प्रांतों के सूची क्षेत्रों के बारे में जानकारी अभी नहीं है। तो ये कह रहा है भारत के पास कुल क्षेत्रफल भारत का बत्तीस पॉइंट आठ लाख वर्ग किलोमीटर है और इसके हमें 93% भू उपयोग के बारे में ही जानकारी है, बाकी नहीं है, क्योंकि असम के अलावा नॉर्थ ईस्ट के जो भी राज्य हैं उनके बारे में हमारे पास डेटा उपलब्ध नहीं है। इसके अलावा जम्मू कश्मीर में पाकिस्तान और चीन अधिकृत जो क्षेत्र है हमारा, उसके भूमि उपयोग का भी संरक्षण हमारे यहाँ पे नहीं हुआ है। स्थायी चारागाहों के अंतर्गत भी भूमि की कमी हुई है। पशुधन की इतनी बड़ी संख्या के लिए चारा उपलब्ध कराने में हम कैसे समर्थ होंगे, इसके क्या परिणाम होंगे। वर्तमान में प्रतिभूमि के अतिरिक्त अन्य प्रतिभूमि अनुपजाऊ है और इन पर फसलें उगाने के लिए कृषि की लागत बहुत ज़्यादा है। अतः इस भूमि में दो या तीन वर्षों में इनको एक या दो बार बोया जाता है, अतः इसे शुद्ध निवल बोए गए क्षेत्र में शामिल कर लिया जाता है। तब भी भारत का कुल सूचित क्षेत्र के लगभग चौवन परसेंट हिस्से पर ही खेती हो सकती है। तो ये कह रहा है कि जो वर्तमान में पुरातन प्रतिभूमि है ना, जिसको हम पाँच वर्षों से खाली छोड़ रखे हैं, अन्य प्रतिभूमि जो मतलब हम कृषि में अभी उपयोग नहीं कर रहे हैं, वो वाली प्रतिभूमि अगर हम उसको भी कृषि उगाने में यूज़ कर रहे हैं ना, तो पहली बात तो उसको कृषि लायक बनाने के लिए बहुत पैसे खर्च हो जाएंगे और फिर वो इतनी ज़्यादा उपजाऊ नहीं है, ठीक है। और उसको इतना पैसे खर्च करके हम शामिल भी कर लें, तब भी हम उसको शामिल कर लेना खेती में, शुद्ध निवल बोए गए क्षेत्र में, कि मतलब उस पर भी कृषि करने लग जाए, तो भी हमारे 54% हिस्से पे ही खेती हो सकती है। शुद्ध निवल बोए गए क्षेत्रफल का प्रतिशत भी विभिन्न राज्यों में भिन्न भिन्न है। पंजाब और हरियाणा में 80% भूमि पर खेती होती है, परंतु अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम और अंडमान निकोबार समूह में 10% से भी कम क्षेत्र बोया जाता है। तो अलग अलग राज्य में अलग अलग प्रकार से मतलब शुद्ध निवल बोया गया क्षेत्रफल है। पंजाब हरियाणा में ज़्यादातर हिस्से में खेती होती है, लाइक 80% भूमि पे खेती होती है, जबकि हम अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम, मणिपुर और अंडमान की बात करें तो यहाँ पे 10% से भी कम। क्यों? क्योंकि ये हिली एरिया है, है ना। तो उत्तरदायी कारण मैंने बता ही दिया। पंजाब हरियाणा में तो इंदिरा गांधी नहर आ गई, समतल एरिया इसलिए कृषि कर लेते हैं, और जो नॉर्थ ईस्ट के राज्य हैं वो अपने हिली एरिया हैं, पहाड़ी क्षेत्र हैं, खेती करना मुश्किल हो जाता है। हमारे देश में राष्ट्रीय वन नीति 1952, अंडरलाइन कर लेना, नोट्स बना लेना। राष्ट्रीय वन नीति पहली कब आई थी हमारी? 1952 में आई थी। द्वारा निर्धारित वनों के अंतर्गत 33% भौगोलिक क्षेत्र वांछित है। मतलब नाइन्टी टू, फिफ्टी टू की नीति में कहा गया था कि 33% क्षेत्रफल पे तो वन होने ही चाहिए, जिसकी तुलना में वन के अंतर्गत जो हमारा क्षेत्र है वह काफ़ी कम है। वन नीति द्वारा निर्धारित यह सीमा पारिस्थितिकी संतुलन को बनाए रखने के लिए अत्यधिक आवश्यक है। वन क्षेत्रों के आसपास रहने वाले लाखों लोगों की आजीविका इस पर निर्भर करती है। भू उपयोग का एक भाग बंजर भूमि और दूसरा भाग गैर कृषि प्रयोजनों में लगाई गई भूमि कहलाता है। <clears throat> मतलब कुछ भूमि तो हमारी बंजर है और कुछ भूमि वो है जो गैर कृषि प्रयोजन में, मतलब कृषि के अलावा अन्य चीज़ों में काम आ रही है। बंजर भूमि में पहाड़ी चट्टानें, सूखी और मरुस्थलीय <clears throat> भूमि शामिल है। <clears throat> गैर कृषि प्रयोजनों में लगाई गई भूमि में बस्तियां, सड़कें, रेल लाइन, उद्योग ये सब बने हुए हैं, वो क्या कहलाती है? गैर कृषि योग्य भूमि। लंबे समय तक लगातार भूमि संरक्षण और प्रबंधन की अवहेलना करने पर लगातार भू उपयोग के कारण भू संसाधनों का निम्नीकरण हो रहा है और इसके कारण समाज और पर्यावरण पर गंभीर आपदा आ सकती है। मतलब हम ना तो भूमि का संरक्षण कर रहे हैं, ना उसका ढंग से प्रबंधन कर रहे हैं, इसलिए हमारी भूमि बहुत खराब हो रही है और इसके कारण हमें बहुत मुश्किल आ सकती है। भूमि निम्नीकरण होता क्या है और इसके संरक्षण के उपाय क्या हैं? भूमि एक ऐसा संसाधन है जिसका उपयोग हमारे पूर्वज भी करते आए हैं तथा भावी पीढ़ी भी इसी भूमि का उपयोग करेगी। हम भोजन, मकान, कपड़े और अपनी मूल आवश्यकताओं का 95% भाग भूमि से ही प्राप्त करते हैं। आपको पता है हमारा भोजन हो गया, मकान हो गया, सब कुछ, कपड़े भी तो मतलब कपास से बनते हैं, कपास से रुई, रुई से धागा, धागे से कपड़े, तो सब कुछ किस पे डिपेंडेंट है? भूमि पे। मानवीय क्रियाकलापों के कारण न केवल भूमि का निम्नीकरण हो रहा है बल्कि भूमि को नुकसान पहुंचाने वाले प्राकृतिक ताकतों को भी बल मिल रहा है। इस इस समय भारत में लगभग तेरह करोड़ हेक्टेयर भूमि निम्नीकृत है। तेरह करोड़ भूमि कैसी हो गई? डिग्रेड हो गई, मतलब खराब हो रही है। इसमें लगभग 28% भूमि निम्नीकृत वनों के अंतर्गत है और छप्पन परसेंट भूमि जल अपरदित है और शेष लवणीय और क्षारीय है। अट्ठाईस परसेंट भूमि तो ऐसी है जो वनों में है, वनों के बीच में है और फिर भी वो डिग्रेड हो रही है। छप्पन परसेंट भूमि पानी के कारण खराब हो रही है, मतलब कई बार हम अति सिंचाई कर देते हैं जहाँ पे लगातार पानी भरा रहता है, वो भूमि भी खराब हो जाती है और बाकी भूमि खारी है या फिर क्षारीय है। कुछ मानव क्रियाओं जैसे मानव ने वनोन्मूलन कर लिया, बहुत ज़्यादा पशु चरा लिए, बहुत ज़्यादा खनन कर लिया, इन सब से भी भूमि क्या हो गई? खराब हो गई। खनन के उपरांत खदानों वाले स्थानों पर गहरी खाइयाँ और मलबे के साथ खुला छोड़ दिया जाता है और खनन के कारण झारखंड, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश और उड़ीसा जैसे देशों में वनोन्मूलन भूमि निम्नीकरण का कारण बना है। खनन के कारण भी बहुत ज़्यादा खराब खराब हो जाती है भूमि, क्योंकि खनन तो कर लिया, फिर वहाँ पे गहरी गहरी खाइयाँ बन जाती है और उनमें क्या करते हैं वो मलबा और डाल देते हैं, तो वो भूमि तो बिल्कुल ख़राब हो जाती है। अच्छा, आपने वो कभी देखा है वो ईंट बनाने का जो भट्टा होता है? हमारे गांव में ना, मतलब हमारे शेखावाटी में ये सब बिजनेस वगैरह <laughs> बड़ा फेमस है, ईंट बनाने वाले भट्टे। तो कई लोग क्या होते हैं, जैसे गांव के कुछ मतलब नीडफुल लोग हैं, उन्होंने क्या किया कि जैसे खेती से बहुत ज़्यादा कमाई नहीं हो रही तो उन्होंने भट्टे वालों को अपना खेत लीज़ पे दे दिया कि जैसे दो साल के लिए, तीन साल के लिए, और उनको एक मुश्त पैसे मिल गए कि पाँच लाख रुपए या दो लाख रुपए जितने भी वो देते हैं। और वहाँ से क्या भट्टे में मिट्टी चाहिए होती है ना ईंट बनाने के लिए, तो वहाँ से वो मिट्टी निकाल निकाल के ले गए। अब उनको लगा तो ये था कि ठीक है यार, दो साल के लिए हमें पाँच लाख रुपए मिल रहे हैं, अच्छा है ना, क्या दिक्कत है, पाँच लाख की तो खेती भी नहीं करते हम दो साल में। बट उनका खेत अब परमानेंट ख़राब हो गया। क्यों? क्योंकि उस खेत में खड्डा हो गया, ठीक है। अब वो खेत, क्योंकि मिट्टी तो निकाल ली और वो खड्डा हो गया, अब वो खड्डा खेतों में भरेगा कैसे? मतलब या तो उसे भरवाने के लिए आप फिर से मिट्टी डलवाओ उसमें, और मिट्टी मतलब कितनी मिट्टी निकली होगी, कितना गहरा गड्ढा हुआ होगा, तो उतने ट्रैक्टर अगर मिट्टी डलवाओ तो इतने पैसे तो होते ही नहीं है उनके पास में।
और अगर अपने आप से गड्ढा भरेगा तो बहुत सालों लग जाएंगे, है ना, अपने आप से, जैसे तालाब नहीं होता उतने उतने गहरे गहरे गड्ढे हो गए। तो अब वो भूमि क्या हुई, और ऊपर से जब बारिश आती है तो आसपास के गांवों के आसपास का जो खेत होते हैं उन खेतों से सारा पानी बह के उन गड्ढों में एक, मतलब इकट्ठा हो जाता है, है ना। तो एक तरह से वो पौंड जैसे बन गए। अब उनका जो खेत था वो खेत तो खराब ही हो गया ना, उस खेत को वो उगाएंगे कैसे। इस तरह से मतलब खनन के द्वारा, ये लोकल चीज़ें आप सबने भी देखी होंगी, आप सबने भी ऐसे एग्जाम्पल देखे होंगे, ये लोकल चीज़ों के द्वारा, खनन के द्वारा हमारा बहुत सारी ज़मीन खासकर झारखंड, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश में ख़राब हो जाती है। और इन राज्यों में वनोन्मूलन भूमि निम्नीकरण का कारण बना है, है ना, क्योंकि वनों को काट दिया गया खनन के लिए, भूमियाँ खोद ली गई, जिससे भूमि खराब हो गई, अपरदन हो गया भूमि का। गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र में अति पशुचारण। अगर हम गुजरात, राजस्थान वगैरह की बात करें तो वहाँ हमारे यहाँ पे पशु पाए जाते हैं और बहुत ज़्यादा पशु चराने से भूमि क्या हो जाती है, भुरभुरी हो जाती है। उसकी जो वनस्पति है वो तो खा जाते हैं और फिर भूमि उड़ जाती है, हवा जब चलती है, है ना, मतलब मिट्टी उड़ जाती है, अपरदन ज़्यादा होता है उसका। और पंजाब, हरियाणा, यूपी जैसे राज्यों में भूमि अधिक सिंचाई से निम्नीकरण के लिए उत्तरदायी है। मतलब ज़्यादा पानी से यहाँ पे भूमि खराब हो गई, कहाँ पे, पंजाब हरियाणा में। ये क्वेश्चन हमारे नेट में आया हुआ है कि निम्न में से भूमि निम्नीकरण का कारण कौन से राज्यों में क्या है, और इधर तो चार कारण दे रखे हैं और इधर राज्यों से जैसे इसने दिया है ना, पंजाब हरियाणा में अति सिंचाई से, राजस्थान में पशुचारण से, है ना, ये सारे कारण मिलवाए थे, पूछे थे ये, ठीक है। अति सिंचन से उपरम, उप, उत्पन्न जलाक्रांतता भी भूमि निम्नीकरण के लिए उत्तरदायी है। मतलब बहुत ज़्यादा सिंचाई करने से वो भूमि दलदली हो जाती है, खराब हो जाती है, जिससे मृदा में लवणीयता और क्षारीयता बढ़ जाती है। खनिज प्रक्रियाएं जैसे सीमेंट उद्योग में चूना पत्थर को पीसना और मृदा बर्तन उद्योग में चूने और सेल खड़ी के प्रयोग से बहुत अधिक मात्रा में वायुमंडल में धूल जाती है जब हम चूना पत्थर को पीसते हैं सीमेंट बनाने के लिए और इनके लिए। और जब इसकी परत, वो धूल अगर वायुमंडल में जाएगी तो वापस भी तो आएगी, और इसकी परत आसपास के खेतों में जम जाती है, परत भूमि पर, है ना, इस चूने की, जो मृदा को जल सोखने की प्रक्रिया जिससे अवरुद्ध हो जाती है। मतलब चूने की परत आकर ऊपर पतली पतली मिट्टी पे जम जाती है, जिससे वो पानी को सोख नहीं पाती। पिछले कुछ वर्षों से देश के विभिन्न भागों में औद्योगिक जल निकास से बाहर आने वाला अपशिष्ट पदार्थ भूमि और जल प्रदूषण का मुख्य कारण बना है कि जो इंडस्ट्रीज से जो अपशिष्ट निकलता है उससे भी भूमि प्रदूषित हुई है। भूमि निम्नीकरण की समस्याओं को सुलझाने के कई सारे तरीके हैं। अब इसको सुलझाएं कैसे समस्या को, एक तो वनारोपण करना चाहिए हमें, एक चारागाहों का उचित प्रबंधन करना चाहिए, मतलब भाई चराने के लिए ज़मीन निश्चित कर देनी चाहिए, है ना, सारी ज़मीन बंजर नहीं हो।
पेड़ों की रक्षक मेखला, मतलब पेड़ हमें मेखला के रूप में लगवाने चाहिए ताकि मिट्टी उड़े नहीं, और उड़े तो इन पेड़ों से टकरा कर वापस गिर जाए, है ना, मतलब अपक्षय अपरदन नहीं हो मिट्टियों का। पशुचारण नियंत्रण, रेतीले टीलों और कांटेदार झाड़ियाँ लगाकर इसे स्थिर बनाने की प्रक्रिया भूमि के कटाव को की रोकथाम शुष्क क्षेत्रों में कर सकते हैं। तो रेतीले क्षेत्रों में तो टीलों के किनारे झाड़ियाँ लगा दें हम ताकि मिट्टी उड़े तो उनमें रुककर वापस वहीं गिर जाए, है ना। और पशुचारण पर नियंत्रण रखें, ये तो हम शुष्क क्षेत्रों में कर सकते हैं। बंजर भूमि के उचित प्रबंधन करें हमें, मतलब बंजर भूमि को सही सही बनाने के लिए हमें प्रबंधन करना चाहिए। खनन को हमें नियंत्रण करना पड़ेगा और औद्योगिक जल को अपशिष्ट करने के लिए, मतलब परिष्कृत करने के बाद ही उसका भूमि में विसर्जन करें, और जिससे भूमि और जल प्रदूषण दोनों ही कम हो। मतलब उद्योगों से जो अपशिष्ट निकलता है उसको पहले जल को मतलब साफ करें, है ना, उसके बाद ही उसका विसर्जन भूमि और कहाँ पे करें, पानी में करें, ठीक है। अब हमारा बचा मृदा संसाधन। आज हमने पढ़ा भू संसाधन, फिर हम पढ़ेंगे मृदा संसाधन, मृदाओं का वर्गीकरण, फिर अलग-अलग प्रकार की मृदा भारत में दी गई है, और फिर हमारा पाठ खत्म होगा। तो I think एक या दो लेक्चर इसके और बनेंगे, उसके बाद में हमारा लेसन कंप्लीट होगा। तो आज के लिए इतना ही। अगर वीडियो आपको अच्छे लग रहे हो तो please do like, share and subscribe my channel. Video देखने के लिए thank you so much, bye bye.